दोस्तों, क्या आप भी उन जिज्ञासु लोगों में से हैं जो किसी कमाल के इंजीनियरिंग मार्वल को देखकर ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि इंजीनियर और साइंटिस्ट ने यह मुमकिन कैसे कर दिखाया? अगर हाँ तो पानी पर बने ये शानदार पुल तो आपका ध्यान पक्का ही खींचते होंगे। कभी नदी पर तो कभी समुद्र के बीच कैसे सैकड़ों चैलेंजेज से पार पाकर इन नायाब विशालकाय पुलों को बनाया जाता है, जानेंगे मिलकर आज के इस वीडियो में। दोस्तों, हम सब ये तो जानते ही हैं कि पानी पर बना ये पुल हमारे जीवन का एक अहम हिस्सा है, क्योंकि अगर ये ब्रिज न होते तो शायद कई गांव, कस्बे और शहर एक दूसरे से कटे ही रहते। इन ब्रिजेज की मदद से हम पानी के ऊपर से निकलकर अपना समय और ईंधन दोनों ही बचा लेते हैं। इंजीनियरिंग डिजाइन के आधार पर पानी पर बनने वाले यह पुल कई तरह के हो सकते हैं। किसी भी ब्रिज का निर्माण जगह के आधार पर किया जाता है। एक प्रकार का ब्रिज सभी जगह बनाना संभव नहीं, इसीलिए ब्रिज भी जगह के आधार पर ही बनाए जाते हैं। Stone beam bridge, suspension bridge, arch bridge आदि ये कुछ टाइप्स है पानी पर बनने वाले इन पुलों के। कोई भी पुल तब तक भार सहन कर सकता है जब तक उस पर पड़ने वाला लोड डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट तरीके से जमीन में ट्रांसफर होता रहे। एक ब्रिज पर लाखों टन का वजन हो सकता है, लेकिन वह फिर भी मजबूती से खड़ा रहता है क्योंकि सारा वजन खंभों पर टिका होता है और खंभों से होता हुआ जमीन में चला जाता है, जिससे ब्रिज को कोई नुकसान नहीं होता। लेकिन दोस्तों, पानी पर बनने वाले किसी भी ब्रिज की सबसे बड़ी चुनौतियों में उसकी फाउंडेशन बनाना ही होता है और पानी जितना गहरा हो ये चैलेंज भी उतना ही बड़ा होता है। फाउंडेशन मजबूत होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आखिर ये पिलर्स ही तो होते हैं जिनके दम पर इस ब्रिज को स्थिर रखा जाता है। तो कैसे की जाती है इस फाउंडेशन को बनाने की शुरुआत, आइए समझते हैं। तेज बहाव वाली नदियों के ऊपर पिलर खड़ा करने के लिए इंजीनियर सबसे पहले एक स्ट्रक्चर बनाते हैं और उसको बनाते समय पानी की अधिकतम और न्यूनतम गहराई, पानी के बहाव की गति, पानी के नीचे की मिट्टी, पुल का भार, पुल पर चलने वाले वाहनों का भार आदि बारीक से बारीक चीज़ों का हिसाब रखा जाता है। इसके बाद पुल की नींव का प्रकार तय किया जाता है, जिसके हिसाब से नींव बनाई जाती है। इस नींव को कॉफर डैम, कॉफर डैम कहते हैं। पिलर बनाने के तरीके के हिसाब कभी कॉफर डैम का स्ट्रक्चर सर्कल में होता है तो कभी स्क्वायर में। कॉफर डैम को बनाने के लिए स्टील के लंबे लंबे पीसेस एक स्ट्रक्चर पर फिट किए जाते हैं, जिसमें सर्कल या फिर एक स्क्वायर शेप दी जाती है और जब ये बनकर तैयार हो जाते हैं तब इन्हें पानी के अंदर डाल दिया जाता है।
दोस्तों, इस स्टील के स्ट्रक्चर को मशीन की मदद से धीरे धीरे पूरी एहतियात से पानी के अंदर डाला जाता है ताकि यह उसमें अच्छी तरह से सेट हो जाए। इसके बाद मोटर और पंप के जरिए इस पूरे स्ट्रक्चर के अंदर के पानी को बाहर निकाल दिया जाता है, जिस वजह से यहाँ पर एक सूखी खाली जगह बन जाती है। इसी सूखी खाली जगह पर फिर पिलर बनाने का काम शुरू किया जाता है, जहां कई सारे वर्कर लगकर इस जगह पिलर बनाते हैं। हालांकि हर जगह इस तरह से काम नहीं किया जा सकता। अगर पानी बहुत गहरा हो तो ज़्यादा गहरे पानी में यह कॉफर डैम बनाकर नहीं डाल सकते। जैसे समुद्र में बीम बनाने के लिए समुद्र के तल में सबसे पहले कोई ठोस जगह देखते हैं, उसकी गहराई मापते हैं। इसके बाद उस जगह पर बड़ी बड़ी मशीनों के दौर द्वारा गड्ढा किया जाता है, जैसे बोरवेल बनाते समय करते हैं। फिर उस बोरवेल में स्टील या फिर लोहे के मोटे पाइप डाले जाते हैं। फिर पाइप के अंदर का सारा पानी बाहर निकाला जाता है, जिसके बाद उस पाइप में सीमेंट और कंक्रीट का मिक्सचर भरा जाता है। ज़रूरत के हिसाब से एक से ज़्यादा खंबे तैयार करके आपस में जोड़ भी सकते हैं, जिससे एक मजबूत खंबा तैयार हो जाता है। जैसे जैसे खंबे बनते जाते हैं, वैसे वैसे उनके ऊपर रोड भी तैयार की जाती है। जब दो खंबे बनकर तैयार हो जाते हैं, तब सबसे पहले बड़ी बड़ी मशीनों के द्वारा बड़े बड़े उन खंभों को जोड़ा जाता है और ये सीमेंट कंक्रीट के ब्लॉक किसी दूसरी जगह पर तैयार होते हैं। ब्रिज का आधा काम बाहर कारखाने में किया जाता है और आधा काम समुद्र या नदी जहां पर पुल बनाया जा रहा हो वहां। बड़े बड़े सीमेंट के ब्लॉक्स को समुद्र में ले जाने के लिए बड़ी बड़ी शिप्स को काम में लिया जाता है। वहां पहुंचने के बाद क्रेन के द्वारा इन ब्लॉक्स को ऊपर उठाया जाता है और फिर स्टेप बाय स्टेप ब्रिज का निर्माण किया जाता है। वही दोस्तों, कई सिचुएशंस में फ्लोटिंग कॉफर डैम भी बनाए जाते हैं, जिसमें यह या तो उसके नीचे कुछ ऐसी मशीनें फिट कर दी जाती है जो पानी के ऊपर तैरती रहती है, या फिर जहाज की मदद से इन्हें एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता है, जिसके बाद इन्हें रोटेट करके पानी के अंदर डाल लिया जाता है। दोस्तों, इस पूरी प्रक्रिया में काफ़ी समय लगता है और ये काम थोड़ा खतरनाक भी होता है, लेकिन दोस्तों जितने भी लोग इस तरह के काम में लगे हुए हैं होते हैं वो काफ़ी प्रोफेशनल होते हैं, चाहे वो वर्कर हो या फिर इंजीनियर, सभी को इन कामों का काफ़ी अनुभव होता है।
जिसके बाद ही उन्हें ऐसे जटिल प्रोजेक्ट्स पर काम करने के लिए भेजा जाता है, क्योंकि अगर ये ब्रिज किसी नौसिखे द्वारा बनाए जाए तो उसका खामियाजा कई लोगों की मौत से भुगतना पड़ सकता है। अब हमारे अपने ही देश के मुंबई शहर में स्थित बांद्रा वर्ली सीलिंक को ही ले लीजिए। इस पाँच दशमलव छह किलोमीटर लंबे स्टील के स्ट्रक्चर को इंजीनियरिंग का बेहतरीन नमूना कहा जाता है, लेकिन पानी के ऊपर इसे बनाना आसान नहीं था। यह एक बहुत ही लंबा और चुनौती भरा सफर था, जिसे 11 सालों की अथक मेहनत और लगभग पौने दो लाख करोड़ के खर्च के बाद हमारे इंजीनियर्स ने पूरा कर दिखाया। तो दोस्तों, अब तक तो आप समझ ही चुके होंगे कि इस तरह के ब्रिज बनाने में इतने पैसे क्यों खर्च होते हैं। ऐसे में ब्रिज बनाने में खर्च के साथ साथ काफ़ी समय भी लग जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी कई बार ब्रिज फेल हो जाते हैं। इस चीज़ से बचने के लिए प्रॉपर तरीके से ब्रिज बनाना बहुत ज़रूरी होता है और ऐसे में वो सभी एहतियात रखे जाते हैं जो ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपने पानी पर बनने वाले इन Bridges के बारे में कुछ नया और इंटरेस्टिंग तो ज़रूर जाना होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे comment करके ज़रूर बताइए और हाँ, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।